साथियो जब प्रबंधन की बात हो रही है तो मैं आज छत्रपती सिवाजी महाराज को भी याद करूँगा छत्रपती सिवाजी महाराज की वीर्ता के साथ ही उनकी गवर्णनेंस और उनके प्रबंध कौसल से भी बहुत कुछ सिखने को मिलता है विशेशकर जल प्रबंधन और नवसेना को लेकर छत्रपती सिवाजी महाराज ने जो कार्य किये वो आज भी भारतिय इतिहास का गवर वढ़ाते हैं उनके बनाए जल दूर्ग इतनी सताब्दियों बाद भी समंदर के बीच में आज भी शान से खड़े हैं इस महने की सुरुवात में ही छत्रपती सिवाजी महाराज के राज्या विशेक के 350 वर्ष पूरे हुए हैं इस अउसर को एक बड़े पर्व की रूप में मनाया जा रहा है इस दौरान महाराज के राइगर केले में इस से जुड़े भव्य कारकमों का आयोजन किया गया मुझे आध है कई वर्ष पहले 2014 में मुझे राइगर जाने उस पवित्र भूमी को नमन करने का सौभागे मिला था यह हम सब का कर्तव है कि उस आउसर पर हम छत्रपते सिवाज महाराज के प्रमंद काउशल को जाने उनसे सीखे इससे हमारे भीतर हमारी विरासत पर गर्व का बोध भी जगेगा और बविश के लिए कर्तवियों की प्रेणा भी मिलेगी